मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल Story Lovers में स्वागत है। ओके गाइस, एफएफ का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने सुना था कि लेंजा और विंग की फर्स्ट नाइट थी और लेंजा विंग के पास जा रहा था और विंग उसे रोकना चाह रहा था, लेकिन वो कुछ बोल नहीं पा रहा था। अब आगे लेंजा विंग के पूरे शरीर को छूने लगता है। वो विंग के कपड़ों के अंदर अपने हाथ को डाल देता है। विंग कांपने लगता है। उसको उस रात की झलकियाँ याद आने लगती है जब लेंजा ने खुद को विंग पर फोर्स किया था। विंग अचानक से ही तेज तेज की रोने लगता है और रिक्वेस्ट करने लगता है कि उसे गंदा ना करे। विंग अपने सेंस में नहीं था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो फिर से उसी रात में पहुंच गया है। लेंजा विंग से अलग हो जाता है। वो उसे देखकर हैरान था कि विंग इतना डर क्यों रहा है। फिर उसे याद आता है कि कैसे उस रात भी विंग सेम रिक्वेस्ट कर रहा था। इसका मतलब विंग अपने फ्लैशबैक में चला गया है। उसे मिथ्या हो रही है कि उसके साथ ज़बरदस्ती हो रही है। लेंजा विंग को अपने गले से लगाकर उसे शांत कराने की कोशिश करने लगता है, लेकिन विंग शांत नहीं हो रहा था। लेंजा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए। फिर वो कुछ सोचकर विंग को नींद की गोली खिला देता है ताकि विंग का दिमाग शांत हो सके। विंग को कुछ देर में ही नींद आ जाती है। लेंजा उसे अपने बाहों में लेकर सो जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग लेंजा की नींद पहले खुल जाती है। वो उठकर सबसे पहले अपने प्यार को देखता है जो बहुत ही मासूम लग रहा था। लेंजा प्यार से विंग के माथे पर किस करता है, फिर बाथरूम में जाकर रेडी होने लगता है। कुछ देर बाद विंग की भी नींद खुल जाती है। विंग उठकर बेड पर बैठ जाता है। लेंजा बाथरूम से फ्रेश होकर बाहर निकलता है। विंग बाथरूम में जाकर फ्रेश होने लगता है। अचानक से ही विंग को कल रात की बात याद आने लगती है। उसे लेंजा के लिए बुरा लग रहा था क्योंकि उसे याद आ गया था कि लेंजा उसके लिए कितना घबरा रहा था। विंग रेडी होकर बाहर निकलता है। लेंजा पहले से ही विंग का इंतज़ार कर रहा था। विंग लेंजा के पास जाता है और कहता है, गगा कल रात को। लेंजा विंग की बात को पूरा भी नहीं होने देता और वो कहता है, विंग कोई बात नहीं, मैं समझ सकता हूँ, तुम फिक्र मत करो। अब जब तक तुम मुझे इजाज़त नहीं दोगे मैं तुम्हारे साथ कुछ नहीं करूँगा। विंग लेंजा की बात सुनकर खुश था। शायद लेंजा इन बातों से विंग के दिल में अपने लिए जगह भी बना रहा था। विंग लेंजा को थैंक यू बोलता है। फिर विंग कहता है, गगा मैं हॉस्पिटल कब से ज्वाइन करूँगा? लेंजा कहता है, मैंने बैंकिंग के हॉस्पिटल में तुम्हारे लिए बात कर ली है, तुम आज से जा सकते हो, लेकिन अभी तुम सिर्फ चार घंटे ही हॉस्पिटल में जॉब करोगे।
युआन बहुत छोटा है, जब वो स्कूल जाने लगेगा उसके बाद तुम फुल टाइम जॉब कर सकते हो। विंग को इस बात से कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि वो भी जानता था कि युआन को उसकी ज़रूरत है। विंग और लेंजा ब्रेकफास्ट करते हैं। विंग कहता है, गगा अब मैं जा रहा हूँ। लेंजा कहता है, ठीक है, तुम अपना ख्याल रखना। जब विंग जाने लगता है उसके पीछे कम से कम चौदह से पंद्रह गार्ड जाने लगते हैं जिन्होंने ब्लैक कपड़े पहने थे और सबके हाथ में गन थे। विंग उन्हें देखकर हैरान था क्योंकि सबके सब उसके पीछे जा रहे थे। विंग वापस लेंजा के पास जाता है और कहता है, गगा ये क्या है, इतने सारे बॉडीगार्ड मेरे पीछे क्यों आ रहे हैं? आप इन्हें मेरे पीछे आने से मना करिए। लेंजा विंग की तरफ देखता है और बिना किसी इमोशन के कहता है, विंग तुम्हारी दूसरी शर्त थी कि तुम अपनी जॉब को कंटिन्यू करना चाहते हो और मैंने हाँ भी कहा था, लेकिन मैंने कभी भी ऐसा नहीं कहा था कि मैं तुम्हें अकेले बाहर जाने दूंगा। ये लोग परछाई की तरह तुम्हारे साथ रहेंगे, तुम्हारी रक्षा करेंगे। विंग के चेहरे पर मायूसी साफ नजर आ रही थी। विंग कहता है, गगा मैं ऐसे जॉब कैसे करूँगा, सब कितनी अजीब नज़रों से मुझे देखेंगे। लेंजा को सोचता है, फिर कहता है, ठीक है, तुम इतने सारे बॉडीगार्ड को नहीं ले जाना चाहते तो मैं इन सबको तुम्हारे साथ नहीं भेजूंगा, लेकिन कम से कम तुम्हें एक को अपने साथ ले जाना होगा और अब मैं इसके बारे में और कोई बात नहीं कर सकता। विंग को पता था कि लेंजा अब कोई बात नहीं सुनेगा। लेंजा सबसे भरोसेमंद इंसान को विंग के साथ भेजता है जो फाइटिंग में बहुत ही अच्छा था, ताकि वो विंग की रक्षा कर सके। विंग उस बॉडीगार्ड के साथ हॉस्पिटल चला जाता है। विंग बॉडीगार्ड से कहता है, क्या आप हॉस्पिटल के बाहर ही मेरा इंतज़ार कर सकते हैं? अंदर सब अजीब नज़रों से देखेंगे। बॉडीगार्ड मान जाता है क्योंकि वो हॉस्पिटल के बाहर रहकर भी विंग पर नज़र रख सकता था, उसकी रक्षा कर सकता था, क्योंकि अगर कोई हॉस्पिटल के अंदर जाएगा तो उसी रास्ते से जाएगा। विंग हॉस्पिटल के अंदर चला जाता है। विंग खुश था क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि उसकी लाइफ पटरी पर आ रही है, धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो रहा है। उसे समझ आ गया था कि अगर लेंजा को प्यार से समझाया जाए तो उसकी हर बात मानने के लिए तैयार हो जाएगा। विंग बहुत ही प्यार से अपने पेशेंट का इलाज कर रहा था। पेशेंट को भी नया डॉक्टर बहुत पसंद आ रहा था क्योंकि वो सबसे बहुत ही पोलाइट से बात कर रहा था, उनकी तकलीफ़ को बहुत अच्छे से समझ रहा था, वो अपनी पूरी मेहनत से उनका इलाज कर रहा था। दिन ऐसे ही बीत रहे थे, सब कुछ ठीक चल रहा था। विंग को हॉस्पिटल में काम करते हुए पूरे दो साल हो गए थे। इन दो सालों में विंग ने हॉस्पिटल में अपनी एक पहचान बना ली थी, वो सबका फेवरेट बन गया था। धीरे धीरे विंग लेंजा को अपनाने लगा था। वो लेंजा को अपने दिल में जगह देने लगा था। अब उसे लेंजा की कोई भी बात बुरी नहीं लगती थी। उसे पता था कि लेंजा उसके लिए ओवर पॉसेसिव है, लेकिन विंग को ये बात बिल्कुल भी बुरी नहीं लगती थी। उसे लेंजा के प्यार की आदत हो गई थी। हाँ, लेंजा अभी भी विंग से गुस्सा हो जाता था अगर विंग उसकी बात नहीं मानता था, लेकिन अब विंग को लेंजा को मनाना आ गया था।
उसका नेचर समझने लगा था, ऐसा विंग को लगता था। विंग ने कई बार लेंजा से प्यार से कहा कि तुम Mafia के कामों को छोड़ दो और नॉर्मल लाइफ जियो। लेंजा विंग से हामी भर देता था, लेकिन उसका ऐसा कोई इरादा नहीं था, क्योंकि वो Mafia के कामों को एंजॉय करता था और उसे पसंद था लोगों की आंखों में डर देखना। लेंजा और विंग की लाइफ बहुत अच्छे से चल रही थी। युआन ढाई साल का हो गया था और बहुत ही ज़्यादा नोटी था। युआन की कुछ बातें लेंजा से मिलती थी और कुछ बातें विंग से। अब युआन प्ले स्कूल में जाने के लिए रेडी हो गया था। लेंजा के लाड प्यार ने युआन को जिद्दी बना दिया था। विंग हॉस्पिटल अभी भी अपने बॉडीगार्ड के साथ ही जाता था, लेकिन बॉडीगार्ड विंग को उसका स्पेस देता था। कुछ दिन से विंग को ऐसा लग रहा था जैसे हॉस्पिटल में कोई उसके ऊपर नज़र रख रहा है, लेकिन विंग को किसी पर कोई शक नहीं हुआ, क्योंकि जब विंग उन निगाहों को ढूंढने की कोशिश करता था उसे सब कुछ नॉर्मल ही लगता था। उसने ये बात ना ही लेंजा को बताई ना ही बॉडीगार्ड को, क्योंकि विंग को ये बात ज़रूरी नहीं लगी। लेकिन उसका फैसला कितना सही था ये कहा नहीं जा सकता। शायद वो आने वाले तूफान को देख नहीं पा रहा था। उसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि आगे क्या होने वाला है उसकी लाइफ में। वो तो अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा खुश था क्योंकि सब कुछ उसके हिसाब से चल रहा था। अब उसे लेंजा के साथ रहने में कोई प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि लेंजा उसकी बहुत ज़्यादा केयर करता था। उसे हर दो महीने में जियांग फैमिली से मिलने के लिए लेके जाता था। यानली भी कई बार विंग से मिलने आ चुके थे अपनी बेबी को लेकर, जो करीबन युआन की उम्र का ही था। युआन और जिनलिंग एक दूसरे के साथ बहुत खेलते थे। आज विंग जब हॉस्पिटल जा रहा था उसे बहुत ही बेचैनी हो रही थी। उसे अपने दिल में थोड़ा डर भी लग रहा था क्योंकि आज पहली बार युआन विंग के जाने के नाम से ही रो रहा था और ढाई साल का बच्चा विंग को रोकना चाहता था। पता नहीं युआन ऐसा क्यों कर रहा था, क्योंकि आज से पहले युआन ने ऐसा कभी नहीं किया। जब युआन बिल्कुल छोटा था तब भी विंग के जाने पर ऐसे नहीं रोया था। पता नहीं आज वो मासूम क्या सोचकर रो रहा था। विंग युआन को ऐसे नहीं देख पा रहा था। लेंजा कहता है, बेबी आज तुम हॉस्पिटल मत जाओ, देखो ना युआन कितना रो रहा है। विंग का मन भी रुकने को कर रहा था, लेकिन विंग नहीं रुक सकता था। वो लेंजा से कहता है, गागा आज एक इम्पोर्टेंट ऑपरेशन है, मेरा जाना ज़रूरी है, लेकिन मैं जल्दी आ जाऊंगा। विंग युआन को भी समझाता है, फिर हॉस्पिटल के लिए निकल जाता है। विंग हॉस्पिटल जाकर उस पेशेंट का ऑपरेशन करता है, लेकिन उसे ऐसा लग रहा था जैसे कोई उस पर नज़र रखे हुए है। फिर भी विंग सब बातों को इग्नोर कर रहा था। विंग अपना काम कंप्लीट करके वापस मेंशन जाने के लिए हॉस्पिटल से बाहर निकलता है, लेकिन उसे उसका बॉडीगार्ड कहीं नज़र नहीं आ रहा था। ऐसा पहली बार हुआ कि बॉडीगार्ड कार के पास खड़ा नहीं था। विंग उसे आसपास ढूंढने लगता है।
अचानक से विंग के नाक के पास किसी ने रुमाल रख दिया, जिसके कारण विंग अपना सेंस खोकर बेहोश हो जाता है। कोई उसे अपनी कार में बैठाकर ले जाता है। जब विंग की आंख खुलती है वो एक बेड पर था। वो रूम कुछ खास नहीं था। विंग उस जगह को पहचान नहीं पा रहा था। विंग बेड से उठता है और खिड़की के बाहर झांकने लगता है, लेकिन बाहर का नज़ारा देखकर उसके होश ही उड़ जाते हैं। विंग को यकीन नहीं आ रहा था कि कौन उसे यहाँ लेके आ सकता है। ये जगह किसी भी ओमेगा के लिए अच्छी नहीं थी। ये रेड लाइट एरिया था जहाँ ओमेगा को ज़बरदस्ती अल्फ़ा को सेटिस्फाई करने के लिए बेचा जाता था। विंग भागकर दरवाजे के पास जाता है और तेज तेज के दरवाज़ा खटखटाने लगता है। वो अंदर से आवाज़ लगाता है, प्लीज़ मुझे जाने दो, कौन मुझे यहाँ लेके आया? आज विंग लैंजा से अपने प्यार का इजहार करने वाला था, उसे पूरे तरीके से अपना बनाने वाला था। अभी तक विंग ने लैंजा को जो अधिकार नहीं दिए थे वो सारे अधिकार लैंजा को देने वाला था। ये सारी बातें सोचकर विंग के आंखों में आंसू आ जाते हैं। अचानक से रूम का दरवाज़ा खुलता है। विंग सामने खड़े इंसान को अच्छे से पहचानता था। विंग कहता है, तुम? लिंग जाओ तेज तेज के हंसने लगती है और कहती है, तुम्हारे वजह से मैंने तीन साल नर्क का सामना किया। मुझे हर रोज़ नए नए लोगों को खुश करना पड़ा। ये सब सिर्फ तुम्हारे वजह से ही हुआ। लेकिन आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि तुम भी उसी जगह पहुँच चुके हो जहाँ मैं थी। विंग कहता है, लिंग जाओ मुझे जाने दो, मैंने तुम्हारे साथ कभी भी कुछ गलत नहीं किया, मेरी तुम्हारे साथ कोई दुश्मनी नहीं है, तुम मेरी ज़िंदगी बर्बाद क्यों करना चाहते हो? लिंग जाओ कहती है, जो भी मेरे साथ हुआ है सिर्फ तुम्हारे वजह से ही हुआ है। मैंने तो सिर्फ लेंजा से प्यार किया था, लेकिन उससे प्यार करने की मुझे इतनी बड़ी सज़ा मिली, ये तो गलत बात है, इसका भुगतान तो तुम्हें करना ही होगा। विंग कहता है, लिंग जाओ किसी ने तुम्हें प्यार करने की सज़ा नहीं दी, तुम खुद को लेंजा पर फोर्स करना चाहती थी। क्या तुम्हारा ये करना सही था? तुम जानती थी कि लेंजा कितना डेंजर है, फिर भी तुमने ऐसा किया। तुम्हें वो सब करने से पहले सोचना चाहिए था कि उसके बाद तुम्हारे साथ क्या हो सकता है। लिंग जाओ कहती है, तुम अपना ज्ञान बंद करो क्योंकि मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। विंग कहता है, लिंग जाओ तुम फिर गलती कर रही हो, मुझे जाने दो, मैं लेंजा को कुछ भी नहीं बताऊंगा। तुम अच्छे से जानते हो अगर तुमने मेरे साथ कुछ भी किया तो लेंजा तुम्हें नहीं छोड़ेगा, वो तुम्हें बर्बाद कर देगा। लिंग जाओ तेज तेज के हंसने लगती है और कहती है, तुम्हें क्या लगता है मैं लेंजा से डरती हूँ? वो मेरा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता। पता है ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने अपने एक ऐसे कस्टमर को खुश किया जो उसका राइवल है और मेरे कहने पर वो तुम्हें यहाँ लेके आ गया। लेंजा ने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की और मैं तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद करूँगी।
ऐसे भी तुम्हारी खूबसूरती से लैंजा का राइवल तुम्हारा दीवाना हो गया। पता है लैंजा के राइवल का क्या नाम है? विंग लिंग जियाओ को बहुत ही अजीब नज़रों से देख रहा था। लिंग जियाओ अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए कहती है, उसका नाम वैन चाओ है और तुम्हारा पहला कस्टमर भी वही है। उसे अच्छे से खुश करना, मैं उसे भेज रही हूँ। लिंग जियाओ की नज़र विंग की अंगूठी पर पड़ती है जो लैंजा ने विंग को दी थी, जिसमें चिप लगा हुआ था। लिंग जियाओ को वो अंगूठी बहुत ज़्यादा पसंद आती है, इसलिए लिंग जियाओ विंग से अंगूठी छीनकर खुद पहन लेती है। इधर विंग मेंशन नहीं पहुंचा था, ना ही लैंजा के बॉडीगार्ड ने कोई रिपोर्ट लैंजा को दी थी, इसलिए लैंजा खुद हॉस्पिटल पहुंच गया था। लेकिन उसे पता चला कि विंग काफ़ी देर पहले ही निकल चुका है। जब लैंजा बॉडीगार्ड को कांटेक्ट करने की कोशिश करने लगता है तो उसे कांटेक्ट नहीं कर पा रहा था। लैंजा बहुत ज़्यादा बेचैन हो जाता है। जब लैंजा आसपास ढूंढने लगता है तो बॉडीगार्ड हॉस्पिटल के बैक साइड में बेहोश पड़ा हुआ था। अब उसकी बेचैनी और बढ़ गई थी क्योंकि उसका विंग डेंजर में था। लैंजा अपने आदमियों को बुलाता है और उस बॉडीगार्ड को हॉस्पिटल पहुंचा देता है। लैंजा अपने मोबाइल से विंग की लोकेशन को चेक करता है, लेकिन लोकेशन देखकर लैंजा की आंखें डार्क हो जाती है क्योंकि अंगूठी का लोकेशन रेड लाइट एरिया दिखा रहा था। लैंजा के गुस्से की कोई सीमा नहीं थी। अभी लैंजा की आंखों को देखकर कोई भी डर सकता था क्योंकि उसकी आंखें किसी को भी डराने का दम रखती थी। लैंजा अपनी कार में बैठता है और उसके पीछे बहुत सारी कारें चल रही थी जिसमें लैंजा के आदमी बैठे हुए थे। कुछ समय में बहुत सारी कार रेड लाइट एरिया में आ जाती हैं। लैंजा अपनी कार से उतरकर सीधे उस लोकेशन में जाने लगता है जो मोबाइल के द्वारा पता चल रही थी। जब लैंजा रूम का दरवाज़ा खोलता है उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि वेंचाओ विंग को मोलेस्ट करने की कोशिश कर रहा था और विंग खुद को बचाने की कोशिश कर रहा था। लिंगजाओ वहाँ पर खड़ी होकर एंजॉय कर रही थी। विंग की नज़र जैसे ही लैंजा पर पड़ती है उसकी आंखों में चमक आ जाती है। विंग को पता था कि अब उसका कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लैंजा उसके साथ है और लैंजा उसको कुछ नहीं होने देगा। लिंगजाओ और वेंचाओ लैंजा को देखकर हैरान थे, आखिर लैंजा को ये कैसे पता चला कि विंग यहाँ पर है। उन्हें तो लगा था कि लैंजा को ढूंढने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, जब तक वो विंग को बर्बाद कर चुके होंगे। वेंचाओ लैंजा का राइवल था, लेकिन वो सामने से लैंजा से नहीं लड़ना चाहता था क्योंकि वो लैंजा के ताकत के सामने कुछ भी नहीं था। अभी लैंजा की आंखों में खून सवार था। लैंजा की नज़र लिंगजाओ पर पड़ती है जिसकी आधी जान लैंजा को देखकर पहले ही निकल चुकी थी। उसे पता था कि अब उसे कोई बचा नहीं पाएगा। लैंजा वेंचाओ के पास आगे बढ़ने लगता है, लेकिन वेंचाओ अपने पॉकेट से एक गन निकालकर विंग को अपने निशाने पर ले लेता है क्योंकि यहाँ से भागने के लिए सिर्फ विंग ही उसकी मदद कर सकता था। वेंचाओ ने एक हाथ से विंग को पकड़ रखा था और दूसरे हाथ से उसके माथे पर गन पॉइंट कर रखा था।
वैन चाओ कहता है, मुझे जाने दो, नहीं तो मैं इसे मार दूंगा। लैंजा कहता है, वैन चाओ मेरे विंग को छोड़ दो, नहीं तो मैं तुम्हें ऐसी मौत दूंगा जिससे तुम्हारी रूह भी कांप जाएगी। विंग को मुझे दे दो। वैन चाओ विंग के सहारे कमरे से बाहर जाने लगता है। वैन चाओ को पता था जब तक विंग उसके पास है लैंजा उसका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता, क्योंकि वो गलती से भी विंग को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। इसका फ़ायदा वैन चाओ उठा रहा था। लैंजा के आदमियों ने लिंग जाओ को पकड़ लिया था, क्योंकि लिंग जाओ के पास तो कोई भी प्रोटेक्शन नहीं थी। ओके गाइज, आज का पार्ट यहीं रखते हैं। Bye, thank you.